Hello friends, welcome to our channel ShivaOnlineClasses। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट 10 General Knowledge के क्वेश्चंस। ये 10 के 10 क्वेश्चंस दोस्तों अच्छे और सेलेक्टेड लेवल के हैं, आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, भारतीय रेलवे को कितने जोनों में बांटा गया है? क्वेश्चन नंबर 1 है, भारतीय रेलवे को कितने जोनों में बांटा गया है? ठीक है, तो दोस्तों इसके ऑप्शंस होंगे आपके, ऑप्शन ए 15 जोन में, ऑप्शन बी 12 जोन में, ऑप्शन सी 20 जोन में एंड ऑप्शन डी होगा आपका 17 जोन में। तो भारतीय रेलवे को कितने जोन में बांटा गया दोस्तों? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 का सही आंसर होगा ऑप्शन डी 17 जोनों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 2, भारतीय वायुसेना की श्रीनगर स्थित 51वीं स्क्वाड्रन को अब किस नाम से जाना जाएगा? तो भारतीय वायुसेना की जो श्रीनगर में स्थित है 51वीं स्क्वाड्रन, अब उसको किस नाम से जाना जाएगा? ऑप्शन है आपके Hindustan heroes, option B rising heroes, option C falcon slayers and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 2 का सही आंसर होगा option C falcon slayers. Next question है आपका क्वेश्चन नंबर 3, गुजरात स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? गुजरात स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए 1 मई को, ऑप्शन बी 1 मार्च को, ऑप्शन बी 1 जुलाई के लिए या ऑप्शन डी 1 जनवरी के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 3 का सही आंसर होगा ऑप्शन ए 1 मई के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 4, भारतीय वायुसेना ने विंग कमांडर अभिनंदन के लिए किस पुरस्कार की सिफारिश की है? तो आप सब भी जानते ही होंगे विंग कमांडर अभिनंदन के लिए जो पाकिस्तान से भारतीय वायुसेना के जो पायलट थे, जो पाकिस्तान के फाइटर प्लेन को मारते हुए पाकिस्तान में जाकर किसी कारण से उनका जो प्लेन क्रैश हो गया था, जिसकी वजह से वो पाकिस्तान में पकड़े गए थे, तो उन्होंने बहुत वीरता का काम किया था। तो इसीलिए दोस्तों भारतीय वायुसेना के जो विंग कमांडर हैं, विंग कमांडर अभिनंदन, इनके लिए भारतीय वायुसेना ने किस पुरस्कार की सिफारिश की है? तो क्वेश्चन नंबर 4 का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी वीर चक्र।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय रेलवे परिवहन दिवस कब मनाया जाता है? भारतीय रेलवे परिवहन दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए 16 अप्रैल को, ऑप्शन बी 15 अप्रैल को, ऑप्शन सी 14 अप्रैल को, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है ऑप्शन ए 16 अप्रैल के लिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आपको मैं बता देना चाहता हूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses से डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत का पहला चौंसठ बिट माइक्रो प्रोसेसर कौन बनाएगी? ऑप्शन है आपके option A CDAC, option B Wipro, option C TCS and option D होगा आपका इन्फोसिस। तो भारत का पहला चौंसठ बिट का जो माइक्रो प्रोसेसर है उसको बनाएगी दोस्तों सीडैक। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा option A CDAC. Question number seven है, आईएसओ प्रमाणन हासिल करने वाला भारत का पहला रेलवे स्टेशन कौन सा बना है? ऑप्शन हैं Bhopal railway station, option B Madgaon railway station, option C Madurai railway station और option D Guwahati railway station. तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही answer Guwahati railway station, option D. Next question है क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य की सीमा म्यांमार से नहीं लगती है? ऑप्शन हैं आपके option A Nagaland, option B Arunachal Pradesh, option C Assam and option D है आपका दोस्तों इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय राज्य है जो म्यांमार, भारतीय इनमें से ऐसा कौन सा भारतीय राज्य है जिसकी सीमा म्यांमार से नहीं लगती है? तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है option D, option C Assam. Question number nine है, भारतीय पर्यटन दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके दोस्तों ऑप्शन ए 25 जनवरी के लिए मनाया जाता है, या ऑप्शन बी 25 मार्च के लिए, ऑप्शन सी 27 सितंबर के लिए एंड ऑप्शन डी है आपका 27 जून के लिए। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए 25 जनवरी के लिए। तो आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 10, कार्यालय में मरने वाले पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो दोस्तों ऐसे कौन से मुख्यमंत्री हैं भारत के जो अपने ऑफिस में ही मर गए थे? तो ऑप्शन हैं आपके C N Annadurai, option B Shri Krishna Singh, option C Govind Ballabh Pant and इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 10 का सही आंसर है option A C N Annadurai. ये ऐसे भारत के पहले मुख्यमंत्री हैं दोस्तों जो कार्यालय में काम करते करते ही मर गए थे। तो ये थे हमारे 10 क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।